जय हिंद। तो चलिए कल के प्रश्नों के रिवीजन के साथ में आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न था कि प्रत्येक वर्ष विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस होता है 1 जून को, यानी कि ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि मई 2021 में किस आईआईटी संस्थान के द्वारा कार्बन उत्सर्जन में कमी के लिए स्मार्ट विंडो विकसित किया गया? तो ये विकसित किया है आईआईटी गुवाहाटी ने, यानी कि डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में हमारे देश की विकास दर कितनी रही? तो ये रही है माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट, यानी कि सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि हाल ही में किस राज्य ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सोलर आधारित इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है गोवा ने, यानी कि बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक star gazing the players in my life के लेखक कौन हैं? तो इसे लिखा है रवि शास्त्री जी ने, यानी कि डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि किसे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा महानिदेशक विशेष मान्यता अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को, बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि मई 2021 में रक्षा मंत्रालय के द्वारा कितने सैन्य उपकरणों के आयात पर लगा दिया गया है प्रतिबंध? तो इनकी संख्या है टोटल 108, यानी कि सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि मई 2021 में भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष का जो पदभार है वो किसने ग्रहण किया? तो ये ग्रहण किया है टीवी नरेंद्रन ने, यानी कि ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि सी डब्ल्यू यू आर की विश्व विश्वविद्यालय रैंकिंग 2021-22 में कौन सा संस्थान शीर्ष पर रहा है? तो इसमें शीर्ष पर रहा है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, यानी कि बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि मई 2021 में प्रकाशित पुस्तक सावरकर ए कॉन्टेस्टेड लीगेसी 1924 टू 1966 इसके लेखक कौन है? तो इसे लिखा है विक्रम संपत ने, यानी कि डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जून 2021 में international business book of year का जो अवार्ड है ये किसने जीता है? तो ये जीता है यहाँ पर नितिन राकेश ने, यानी कि सी हो जाएगा करेक्ट। और आखिरी प्रश्न था कि मई 2021 में किस देश ने कार्गो स्पेसक्राफ्ट तियानझाओ 2 को स्पेस में लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने, यानी कि ए हो जाएगा करेक्ट। तो वीडियो की जो पीडीएफ फाइल होगी वह आपको टेलीग्राम पर मिलेगी और वीडियो को लाइक करने के साथ मैक्सिमम अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए पहला प्रश्न है आज का कि जून 2021 में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोरोना वायरस का जो भारतीय वेरिएंट है इसको क्या नाम दिया गया है? तो आप सभी को पता होगा कि दो वेरिएंट हमारे देश में पाए गए थे, इनका नाम यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा डेल्टा और कप्पा रखा गया है, यानी कि सी हो जाएगा इस प्रश्न का करेक्ट। अब याद रखिएगा कि जो वुहान वायरस था ये आपका खोजा गया था चाइना में, और जब हम लोग यहाँ पर भारतीय वेरिएंट की बात करते हैं तो इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि ये जो वेरिएंट है हमारे देश में पैदा हुआ था। इसका सिंपली मतलब ये होता है कि इस वेरिएंट का जो पहला मामला था वो हमारे देश में देखा गया था। तो याद होगा आपको दो वेरिएंट के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। एक आपका था B point one point six one seven point one, तो इसका नाम रखा गया है कप्पा, और दूसरा वाला जो है यानी कि B point one point six one seven point two, इसको नाम दिया गया है डेल्टा। अच्छा, इसी प्रकार से जो आपके अन्य देशों में खोजे गए थे, जैसे यूके का एक वेरिएंट पिछले साल काफ़ी तबाही मचाया था, इसका नाम दिया गया है अल्फा। दक्षिण अफ्रीका में एक वेरिएंट आया था, इसका नाम दिया गया है बीटा। इसी प्रकार से फिलीपींस में एक वेरिएंट आया था, इसका नाम दिया गया है थीटा। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को होती है। मुख्यालय आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड के जिनेवा में और महानिदेशक इसके हैं टेड्रस अधनॉम। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है अरुण कुमार मिश्रा की। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जस्टिस एच एल दत्तू, जो कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अभी तक चेयरमैन थे, वे आपके सेवानिवृत्त हुए थे, तो उनका अतिरिक्त प्रभार दिया गया था प्रफुल्ल चंद पंत को, और अब जाकर के यहाँ पर फाइनली नियुक्ति हुई है अरुण कुमार मिश्रा की। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, बात हुई है यहाँ पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, तो ध्यान रखिएगा 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को स्थापना हुई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा नई दिल्ली में। इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? सीबीटी वन में कई बार पूछा गया था, तो रंगनाथ मिश्रा इसके पहले अध्यक्ष थे। अच्छा, इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि एक हाई लेवल कमेटी होती है, यानी कि उच्च स्तरीय कमेटी होती है, जिसमें आपके पीएम होते हैं, गृह मंत्री थे, लोकसभा के सांसद ओम बिरला थे, राज्यसभा के जो उपसभापति हैं हरिवंश नारायण सिंह थे, राज्यसभा में जो विपक्ष के नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, ये सारे लोग इस समिति में शामिल थे और इसी के द्वारा यहाँ पर अरुण मिश्रा की नियुक्ति हुई है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अच्छा, कुछ अन्य नाम आपको दिख रहे होंगे, जैसे कि कुलदीप सिंह का है, तो इनके बारे में मैंने आपको बताया ही था कि ये इस समय सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं और अभी हमारे यहाँ पर जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसके महानिदेशक का प्रभार भी इनको मिला है। सुबोध जायसवाल जो कि पहले सीआईएसएफ के थे, अब ये आपके सीबीआई के नए महानिदेशक बन गए हैं। और टीवी नरेंद्रन, ये तो हम लोगों ने कल ही पढ़ा था, ये बने हैं भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में एच के द्विवेदी किस राज्य के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए? तो ये बन गए हैं पश्चिम बंगाल राज्य के, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको याद रखना है कि हरि कृष्णा द्विवेदी, इनको अभी केंद्र सरकार के द्वारा पश्चिम बंगाल के मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये है एस के द्विवेदी। अच्छा, इससे पहले थे अलप्पन बंदोपाध्याय। तो अब अलप्पन बंदोपाध्याय पश्चिम बंगाल की जो हमारे सीएम हैं यानी कि ममता दीदी, उनके तीन वर्षों के लिए मुख्य सलाहकार के रूप में नियुक्त किए गए हैं। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। और ममता दीदी की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि तीसरी बार इस साल इन्होंने पश्चिम बंगाल के सीएम के रूप में शपथ लिया है। अच्छा, टोटल यहाँ पर विधानसभा की सीटें हैं दो सौ चौरानवे, ये भी आप लोग थोड़ा याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस देश में एच टेन एन थ्री स्ट्रेन का पहला मामला देखा गया है? तो ये आपका देखा गया है चीन में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। तो यहाँ पर लोग सांस नहीं ले पाते हैं, उससे पहले चीन एक नया वायरस देने के लिए तैयार हो जाता है। अब एच टेन एन थ्री की बात करते हैं तो जो हमारा बर्ड फ्लू होता है यानी कि एच फाइव एन वन, क्या नाम है, एच फाइव एन वन, तो इसी का एक वेरिएंट होता है जिसका यहाँ पर नाम दिया गया है एच टेन एन थ्री। हालांकि चाइना वालों ने ये बताया है कि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक नहीं है और ना ही इसका तेज़ी से प्रसार होता है, लेकिन चाइना वाले हैं कुछ भी बोल सकते हैं। दुनिया को इसको लेकर के अलर्ट हो जाना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ सब कोविड से लड़ रहे हैं और ये आपका एच टेन एन थ्री भी दुनिया में इसी प्रकार से फैल जाए। तो चीन का एक प्रांत है जिसका नाम है जियांसू, तो यहाँ पर एक इकतालीस वर्षीय व्यक्ति थे जो कि एक पोल्ट्री फार्म में काम कर रहे थे, उनमें यहाँ पर पहला मामला देखा गया है जो कि है एच टेन एन थ्री का। तो ये आप लोग याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अंतरिम अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो यहाँ पर सीबीडीटी की बात करते हैं तो इसके अध्यक्ष नियुक्त कर दिए गए हैं जेबी मोहपात्रा, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अब याद रखिएगा कि अभी तक पीसी मोदी इसके अध्यक्ष थे, लेकिन 31 मई 2021 को इनका कार्यकाल हो गया समाप्त। तो उसके बाद में यहाँ पर जेबी मोहपात्रा जो कि इसके सदस्य बने थे, उनको अब अंतरिम अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर दिया गया है, यानी कि बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, सीबीडीटी के बारे में पहले आप जान लीजिए। हमारे यहाँ पर आपको मिलेगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, तो इसी के लिए जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव काम होता है या फिर जो इसके संबंध में पॉलिसी मेकिंग होती है, उन सभी को बनाने वाली बॉडी का नाम होता है सीबीडीटी, यानी कि डायरेक्ट टैक्स, टैक्स को ये डील करता है। और आपको याद रखना है कि हमारे देश में जो आयकर अधिनियम है वो आपका उन्नीस सौ इकसठ में लागू हुआ था, तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, एक हमारा होता है सीबीआईसी, यानी कि central board of indirect taxes and custom, तो इसके अध्यक्ष एम अजीत कुमार और इनकी नियुक्ति हुई थी पिछले साल, ये भी आपको याद रखना है। अच्छा, एक नाम यहाँ पर आपको और चमक रहा होगा जो कि है टीबी सोमनाथन का। ये कौन है? तो ये हमारे नए अभी वित्त सचिव बने हैं, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में भगवान बुद्ध की जो दुनिया की सबसे बड़ी लेटी हुई प्रतिमा है उसको स्थापित किया जाएगा? तो ये आपकी बनेगी बिहार में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। तो बिहार में आपको मिलेगा बोध गया, और बोध गया में जो बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन मंदिर है वहां पर भगवान बुद्ध की इस प्रकार से लेटी हुई प्रतिमा बनाई जा रही है। इसकी टोटल लंबाई की बात करें तो 100 फुट इसकी टोटल लंबाई है और ग्लास की मूर्ति से इसका निर्माण किया जा रहा है, यानी कि ग्लास से आपकी इस मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। कोलकाता के कारीगर हैं जो कि इसको बना रहे हैं। दरअसल ये मई में ही आपका बन के तैयार हो जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इसका डिले हो रहा है। अच्छा, बुद्ध भगवान की बात हुई है तो अभी आप सभी को पता होगा कि मई महीने में हम लोगों ने वैशाख दिवस मनाया था, जो कि इनके जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है, और पाँच सौ तिरसठ बीसी में लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। तो ये पॉइंट भी आप बुद्ध भगवान के बारे में याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में असम राइफल्स के नए महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो ये ग्रहण कर लिया है पी चंद्रन नायर ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, असम राइफल की बात करते हैं तो 1835 में इसकी स्थापना हुई थी और हमारे देश में जितने भी आपके पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनमें सबसे पुरानी है असम राइफल। अच्छा, नाम में इसके असम लगा हुआ है तो इसका हेडक्वार्टर असम में बिल्कुल नहीं है, ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है शिलोंग में। कहाँ पर है? शिलोंग में इसका आपको हेडक्वार्टर मिलेगा। और सुखदीप सांगवान अभी तक इसके महानिदेशक थे, तो उनके स्थान पर पी चंद्रन नायर की यहाँ पर नियुक्ति हुई है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके बारे में आप लोग याद रखेंगे। अच्छा, हेडक्वार्टर मैंने आपको बता ही दिया। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि 1835 में जब इसकी स्थापना हुई थी तब इसका नाम था कैसर लेवी, बाद में 1917 में इसका नाम बदल करके असम राइफल कर दिया गया था। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में संजीत कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने इक्यानवे किलोग्राम वर्ग में यहाँ पर जीत लिया है स्वर्ण पदक, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो टूर्नामेंट है अब समाप्त हो चुका है, तो जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ से पूछे जा सकते हैं उसके बारे में आइए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा टूर्नामेंट है इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था, तो यूएई के दुबई में इसका आयोजन हुआ था। एक स्वर्ण पदक जीता था पूजा रानी ने और दूसरा यहाँ पर जीता है संजीत कुमार ने, यानी कि भारत को यहाँ पर टोटल आपके दो स्वर्ण पदक मिले हैं। अच्छा, मैंने आपको बताया था मैरी कॉम जी के बारे में, जिनको यहाँ पर मिला था कांस्य पदक, रजत पदक, यानी कि इनको मिला था सिल्वर मेडल। तो भारतीय टीम ने टोटल यहाँ पर जीते हैं पंद्रह मेडल और इन पंद्रह में से दो आपके गोल्ड हैं, पांच आपके यहाँ पर रजत हैं और आठ कांस्य हैं, यानी कि टोटल पंद्रह पदक हमारी टीम ने यहाँ पर जीता है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में कोपा अमेरिका फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा यहाँ पर ब्राजील में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट। अब ध्यान आपको क्या रखना है कि जो कोपा अमेरिका नाम का टूर्नामेंट होता है इसमें हमारे दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की टीमें पार्टिसिपेट करती हैं। इस साल जो इसका आयोजन है वह अर्जेंटीना और इसके अलावा कोलंबिया में किया जाना था। तो कोलंबिया में जो यहाँ के राष्ट्रपति हैं उनके खिलाफ हो रहा है प्रोटेस्ट, तो इसी के कारण कोलंबिया ने पहले मना कर दिया था कि हम नहीं करवा पाएंगे। अर्जेंटीना की बात करते हैं तो अर्जेंटीना में इस समय कोविड नाइन्टीन के काफ़ी मामले आ रहे हैं, तो अर्जेंटीना ने भी कहा कि हमारे यहाँ पर नहीं हो पाएगा। तो अब जाकर के ब्राज़ील को यहाँ पर एक बार फिर से मेज़बानी दे दी गई है। अच्छा, इससे पहले ये टूर्नामेंट 2019 में हुआ था, तो 2019 का जो टूर्नामेंट था ये भी ब्राज़ील में ही हुआ था और उसकी विजेता भी रही थी ब्राज़ील, तो ये आपको याद रखना है। और इस टूर्नामेंट की बात करते हैं तो कोनमेबोल जो कि फीफा के अधीन एक बॉडी है उसके द्वारा इसका आयोजन कराया जाता है। तो इस साल 13 से लेकर के 10 जुलाई तक इसका आयोजन ब्राज़ील के चार अलग-अलग शहरों में किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस यूरोपीय देश के द्वारा विवादित इस्लाम मैप को जारी किया गया? तो ये जारी कर दिया ऑस्ट्रिया ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। अब ये मैप दरअसल है क्या? तो ये आप देख सकते हैं ऑस्ट्रिया देश आपको मिलेगा, छोटा सा लैंडलॉक कंट्री है, कहाँ पर? यूरोप में। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार की दिखाई दे रही होगी जियो टैगिंग। अब ये टैगिंग आपको बताती क्या है? ये टैगिंग आपकी बताती है कि इस्लाम धर्म से जुड़े हुए जो आपके संघ वगैरह हैं वे कहाँ कहाँ पर है ऑस्ट्रिया में। इसके अलावा जो मस्जिद वगैरह हैं या जो कुछ भी इस्लाम से जुड़ा हुआ है ऑस्ट्रिया में, उन सभी के बारे में प्रॉपर ये बताता है। और अगर आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे और यहाँ पर एक एक टैग के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसके बारे में पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा विवाद भी हुआ है। तो आपको याद रखना है कि ऑस्ट्रिया के इंटीग्रेटेड मिनिस्टर हैं जिनका नाम है सुजैन रैब, तो इनके द्वारा नेशनल मैप ऑफ इस्लाम को जारी किया गया। अच्छा, राजधानी आपको वियना में मिलेगी, जहां पर आपको इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी और ओपेक का हेडक्वार्टर भी मिल जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। मुद्रा यहाँ की है यूरो और वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति हैं अलेक्जेंडर वान डेर बेलेन, ये यहाँ के हैं राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है कि हाल ही में विष्णु कुमार शर्मा को किस देश में भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया? तो ये आपके नए राजदूत बन गए हैं दक्षिण सूडान में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो सुब्रत भट्टाचार्य जी ये बन गए हैं चिली में। आलोक रंजन झा की बात करते हैं तो ये बेलारूस में बने हैं भारत के नए राजदूत। अब बात करते हैं एक एक देश की, तो देखिए सबसे पहले साउथ सूडान की बात करें तो ये अफ्रीका महाद्वीप में आपको मिलेगा। इसकी राजधानी आपको जुबा में मिलेगी और मुद्रा यहाँ की है पाउंड। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं सुब्रत भट्टाचार्य की, तो ये आपके चिली के बने हैं, राजधानी यहाँ की सेंटियागो है, मुद्रा यहाँ की है पेसो। आलोक रंजन झा की बात करें तो बेलारूस के बने हैं, यहाँ की राजधानी मिन्स्क है, मुद्रा यहाँ की है रूबल। और मृदुल कुमार की बात करते हैं तो ये मैक्सिको में हमारे नए राजदूत बन गए हैं और मैक्सिको की राजधानी आपको मिलेगी मैक्सिको सिटी में, मुद्रा यहाँ की भी है डॉलर। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने आपदा महामारी प्रबंधन को स्कूली व कॉलेज पाठ्यक्रम में शामिल किया है? तो ये शामिल कर लिया है उड़ीसा की सरकार ने, यानी कि सी हो जाएगा इस प्रश्न का करेक्ट। तो बस आपको याद रखना है कि असम सरकार के द्वारा अभी जो यहाँ पर हाई स्कूल का पाठ्यक्रम है और यहाँ के जो कॉलेज का पाठ्यक्रम है उसमें आपदा प्रबंधन और महामारी प्रबंधन को शामिल करने का प्रस्ताव पास किया गया है। आप सभी को पता होगा कि ज़्यादातर आपदाएं जो हमारी पश्चिम बंगाल की खाड़ी में डेवलप होती हैं, जैसे कि साइक्लोन अभी आया था एस नाम का, तो ये सारे प्रभावित करते हैं उड़ीसा और पश्चिम बंगाल को सबसे ज़्यादा। तो इसीलिए उड़ीसा ने यहाँ पर आपदा प्रबंधन और महामारी प्रबंधन को शामिल करने का प्रस्ताव पास किया है। बीजू पटनायक के बेटे हैं नवीन पटनायक, जो कि यहाँ पर इस समय सीएम हैं। गणेशी लाल यहाँ के राज्यपाल हैं और राजधानी आपको मिलेगी भुवनेश्वर में। ये सारी चीज़ें आपको उड़ीसा के बारे में याद रखनी है। चलिए अब हम लोग कल के प्रश्नों का उत्तर जान लेते हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो प्रश्नों का जवाब देते हैं। देखिए, पेरिना तांडवम किस राज्य से संबंधित है? तो ये आपके तेलंगाना से संबंधित है। अगला प्रश्न था कि कोलार गोल्ड फील्ड आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो ये मिलेगा आपको कर्नाटक में, सोने की एक खान है। अगला प्रश्न था कि रेगिस्तान मरुस्थल आपको किस देश में मिलेगा? तो ये आपको मिलेगा अफगानिस्तान देश में। अगला प्रश्न था कि ब्लीडा नाम का जो रेगिस्तान है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो ये मिलेगा आपको पोलैंड में। एक और प्रश्न था कि पहला एशियाई खेल कब और कहाँ पर हुआ था? तो पहला एशियन जो गेम है ये आपके हुआ था कहाँ पर? 1951 में नई दिल्ली में। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं और ये सारे वो प्रश्न हैं जो कि आपके Group D एग्जाम में पूछे गए हैं, इनमें से कोई भी मेरी तरफ से पूछा गया प्रश्न नहीं है। आज के वीडियो में आपके लिए प्रश्न है कि फरवरी 2021 में जो 40वां INCA कांग्रेस हुआ था इसका आयोजन कहां पर किया गया था? दूसरा प्रश्न है कि न्यायाधीश संजय कुमार को किस राज्य का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? अगला प्रश्न है कि पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किस बंदरगाह पर भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया गया? और एक और प्रश्न है कि अस्त्र मार्क टू क्या है? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देने हैं। बाकी मैं आपको बता दूं, आज 12 बजे जो दूसरा वाला चैनल है यानी कि एवी सर, उसके ऊपर एक मेरी लाइव क्लास शेड्यूल है जो कि दिन में 12 बजे होगी। क्लास की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इसके अलावा पिन कमेंट में मिल जाएगी। तो 12 बजे आप लोग उस क्लास को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। पहली क्लास मेरी यूट्यूब के ऊपर जो कि लाइव होनी है, तो देखते हैं किस प्रकार से वो क्लास होती है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।